सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे थे NEET PHYSICS के जो PYQs हैं उनका वीडियो अपलोड कर रहे थे, उनका सोल्यूशन प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे थे, कर रहे हैं, थे नहीं, ठीक है। उसके तहत हम बात कर रहे हैं Units and Measurement की। अगला क्वेश्चन बेसिक खिदमत है आपके सामने, देखिए और एंजॉय करिए NEET PHYSICS PYQs topic Units and Measurement. देखिए ये जो क्वेश्चन आपका है वो PMT 2015 का है। जब तक हम पढ़ते हैं तब तक आप पिक्चर को देखिए कि उसमें लिखा क्या है। क्वेश्चन कहता है कि the energy, velocity and time are chosen as the fundamental quantities. ऐसा ही क्वेश्चन नीट 2021 में पूछा गया है। अगर आपने प्लेलिस्ट देखी होगी तो उसमें 20 नंबर का जो वीडियो है वो आपको मिला होगा, 20 नंबर में, ठीक है। तो यहाँ कह रहे हैं कि energy, velocity और टाइम एक fundamental quantities हैं। The dimensional formula of surface tension निकालना है, surface tension का फॉर्मूला निकालना है। तो पहले बात कर लेते हैं क्वेश्चन कह क्या रहा है। देखिए एक्चुअली में surface tension जो पृष्ठ तनाव होता है वो हम जानते हैं कि फोर्स अपॉन लेंथ होता है। उन्होंने कहा नहीं, जो surface tension है ना उसको एस से डिनोट कर लेते हैं। surface tension को कह रहे हैं कि ये इसके लिए जो fundamental quantity जिसके टर्म में लिखना है वो energy के टर्म में लिखना है, यानी वो energy पर डिपेंड करता है, वो velocity पे डिपेंड करता है और वो टाइम पे डिपेंड करता है, वो इस पर डिपेंड करता है। तो डिपेंड करता है का मतलब क्या होता है? energy बढ़ने पर surface tension बढ़े, energy बढ़ने पर surface tension डबल हो जाए, energy दो गुना हो जाए surface tension under root time हो जाए, तो कैसे डिपेंड करता है? energy बढ़ने पर वो टी घटे, ये हमको नहीं मालूम ना। तो हमने कहा ये energy की पावर ए पर डिपेंड करता है, velocity की पावर बी पर डिपेंड करता है और टाइम की पावर सी पर डिपेंड करता है। अगर आपने पढ़ा हो तो डायमेंशंस के यूजेस बताए गए थे। हम इसी प्लेलिस्ट में आपके डायमेंशंस वाले जितने भी चैप्टर्स हैं हमारे फिजिक्स के वो डाल देंगे, उनको देख लीजिएगा, तब यहाँ पहुँचिएगा उस चैप्टर को पढ़ने के बाद में, ठीक है। तो यानी कि हमने इस पर कहा डिपेंड करते हैं, तो ये फॉर्मूला आपको बन गया, काम खत्म। अब आपको एबीसी की वैल्यू निकालनी है, बस यही करना है। तो surface tension की डायमेंशन क्या होती है? तो surface tension का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन लेंथ। तो फोर्स की M L T inverse two और लेंथ की एल, एल एल कट गया तो एस की हो जाएगी एम टी इनवर्स टू। अच्छा, energy का कई बार आप पढ़ चुके हैं, M L square T inverse two. और अगर नहीं मालूम तो energy का कोई फॉर्मूला आपको मालूम हो, हाफ एम वी स्क्वायर मालूम है, एम जी एच मालूम है, जो भी मालूम है वहां से निकाल लो। पावर ए, v velocity है, velocity का एल टी इनवर्स वन होता है, पावर बी और टाइम टी का सी होता है। अब आपको पावर ही निकालना है, इसको लिखो एम टी इनवर्स टू, यहाँ देखिए m की पावर a यहाँ आएगा और कहीं m है नहीं तो m की पावर अकेली a रहेगी। L की पावर यहाँ से टू ए आएगी, L की पावर टू ए आएगी, यहाँ से L की पावर b हो जाएगी, प्लस में b हो जाएगी क्योंकि मल्टीप्लाई में लिखे हैं। T की पावर यहाँ से माइनस का टू ए आएगा, यहाँ का माइनस बी, यहाँ का प्लस का सी। ठीक, अब दोनों तरफ की पावर को इक्वेट कर दिया जाए तो m की पावर यहाँ पर a है, यहाँ पर वन है, तो a की वैल्यू वन आ गई, तो a की वैल्यू तो निकल आई, यानी इस फार्मूले के हिसाब से e की पावर वन आ गया। अब जरा देखिए ध्यान से, अगर आपके पास कोई ऐसे ऑप्शन लिखे हों जिसमें एक क्वेश्चन में e की पावर वन हो और और क्वेश्चन में e की पावर पता नहीं क्या हो, और आप कॉन्फिडेंट हो कि ए की वैल्यू सही निकाली है, तो वही ऑप्शन सही कर लीजिएगा। अगर कॉन्फिडेंट ना हो तो सब निकाल लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, L की पावर यहाँ क्या है, टू ए प्लस बी, और यहाँ L की पावर है नहीं, तो जो है नहीं तो क्या है, जीरो। A की वैल्यू निकाल चुके हैं तो two plus B is equal to zero, तो b की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू, तो एक वैल्यू और निकल आई, b की वैल्यू माइनस टू, यानी कि v की पावर माइनस टू आ गया, एक और फॉर्मूला आ गया। अगर आपका कोई ऐसा ऑप्शन है चार में से कि दो में e की पावर वन ही थी, तो एक में v की पावर माइनस टू है, तो ये ऑप्शन सही है। लेकिन एक, एक बात पे सही है कि आप ये कॉन्फिडेंट हों कि आप जो वैल्यू निकाल रहे हैं वो बिल्कुल सही है, ठीक है। टी की पावर क्या है, minus two A minus B plus C, यहाँ टी की पावर है माइनस टू, ए की वैल्यू वन है तो ये माइनस टू हो गया, माइनस, और बी की वैल्यू क्या है, माइनस का टू थे, प्लस का टू हो जाएगा, प्लस सी बराबर माइनस टू, तो ये कट गया, सी की वैल्यू भी माइनस टू आ गई, यानी यहाँ टी की पावर भी माइनस टू आ गई। तो यानी कि आपका जो फार्मूला बना वो ई वी की पावर माइनस टू और टी की पावर माइनस टू बना। अब आपका ऑप्शन देखो कौन सा सही है, इसका सी पार्ट सही है, हम्म, तो इसका सी पार्ट सही हो गया। तो मान लिया एक वैल्यू आपने निकाल ली, ई की पावर वन आ गई, और आपके सभी ऑप्शन में ई की पावर वन केवल एक ऑप्शन में है, तो आगे मत निकालिए। अब मान लीजिए आपका वही ऑप्शन सही है, लेकिन एक शर्त लगी उसके साथ कि आप ये कॉन्फिडेंट हो कि आपने जो ए निकाला है वो सही है। अगर गड़बड़ सड़बड़ है तो फिर सब निकालो, और सब में गड़बड़ सड़बड़ है तो अक्कड़ बक्कड़ मत खेलिएगा, क्योंकि निगेटिव मार्किंग होती है, ठीक है। Next next video, thank you.